नमस्ते सिसरकाल सलाम and hello to my beautiful people out there मैं श्री आप सब की श्री आज फिर से एक नए डिदिंग की साथ आप सब के सामने हाजर हूँ टार विश्री टिपल वन में आप सब का तहें दिल से स्वागत है कैसे हैं आप सब आपके मज़े में होंगे पॉस्तिव सोच रहेंगे पॉस्तिविटी ही स्प्रेट कर रहे होंगे सगाई इस सेशन में हम देखें कि आपके पार्टनर की करेंज फिलिंग और एक्षिन क्या चल रहा हूं के मन में ऑके एक्स आपके करेंट पार्टनर हस्बन वाइफ कोई भी जिसके सथ आप इंवॉल्वड हैं उनको सोच कर यह रिडिंग आप देख सकते हैं अलक्टिव रिडिंग है जन्रल रिडिंग है बस अतना है आपको दिमाग में रखना है सब कुछ आपके सथ मैच हुए जरूरी नहीं है तो चीज़े मैच होती है उस गाइदन्स काइदन्स को फॉलो कीजिए ताकि इस रिडिंग की पॉजिटिव आउटकम को प्रसीव कर पाओ टाइमलेस रिडिंग है जब इस रिडिंग आपके सामने आए यह उस टाइम ही आपके लिए एप्लिकेबल होगी ठीक है जैनल स्पसिफिक रिडिंग नहीं है आप किसी भी जबी जनल के लिए यह डिख सकते हैं और किसी भी जनल के लिए घिख सकते हैं तो इस रिडिंग to lay please guide मेरे विवर्स के पाने सिसक बारे मैं सोच रहे हैं उनकी पीलिंग सेच अनुछे मेरे विवियोव ठीके किया है दॉइनमेरे विर्डिंग मेरे विविवर्स के बारे मे के इंटेंशन मेरे वीवर्स को ले कर किया है रिवायन प्लीस काल मैंदियर अंचल इंचल स्थ टुट में प्लीस वन्मर टैम प्लीज हंक्ट मन अचल विए फीलिंग विए टीक है कंफूस्ट अच्छा बॉट्म उट्ड he ऑनल ना नस्टाल्जिक पील कर ना आपको याद कर ना वहार जा चैसल गओ साममोड़ी इस प्राइए फिटना में स्वेमिरी आधन हा scientists और वीकनिंग एनरजी एहां पर है सूल कॉंट्राक्ट हिदन कुछ चीजी ऐसी है जो क्लियर नहीं है यहां पर ठीक है ख्लियारती नहीं है सून के अरजी है रियुनियन सून के अरजी हां पर की समुगरी दिस्वाइ्णी ए ए र्याइ्ट समोगा दो समोगरी ए ए र ही मुन अगेन इमोशिन गली अजी है अबंदन्स अजी क्रेस्टल अचीवंट्स के अजी है अबलाई अच्छा कोई इस गुद्लक इंग बालन्स इति इतिफल अपके पार्टर के साइन जो हो सकते हैं आईचीज मुझे बहुत स्ट्रॉंग दिख रहा है यहां पे लियो बहुत स्ट्रॉंग दिख रहा है मचे यहां पे लिप्रेक और इस जैमेनी कैंसर कॉप्यों पाइस टिक है नमश्य इंपर्टन तो सकते हैं आप लोगे लिए वो है त्वेल एटीन टू एट सेवन सिक्स ट्वेंटी थी फाइफ ट्वेंटी फाइव सेवन नाइन 99 के एनर्जी है 1 10 & 4 ब्यूटिफुल 99 के बाद 11 के एनर्जी है मतलब एक एक साइकल कंप्लीट होके एक रिस रिस्टार्ट कुछ जैसे कुछ एनर्जी दिख रहे है मुझे आपर ठीक है मुझे है दो तीन एनर्जी दिख रही है दो तीन एनर्जी में एक तो क्रश के एनर्जी दिख रही है मुझे यहां पर न्यू लव की एक मुझे दिख रही है यहां पर सेम जेंडर की और एक मुझे दिख रही है यहां पर किसी एक्स की ठीक है यह जो इनसान है जिसके बारे में आप सोच रहे हैं यह इनसान थोड़े से स्टक है अपनी लाइफ में अपनी लाइफ में इनसान स्टक है इनको फ्रिडम चाहिए इनके लाइफ में कोई ऐसे इनसान है जो कि इनको बहुत कंट्रोल करते हैं पैरेंट्स हो सकते हैं या फिर ऐसे इंसान इनके लाइफ में हैं जो कि इनके लाइफ को बहुत कंच्रूल करते हैं. जहां ये इनसान थोड़े से अपनी लाइफ को स्टक फिल करते हैं. ये वहाँ पर उतने खुश नहीं हैं. तो एनरजी जो है इनकी वो थोड़ी सी चुपा रहे हैं आपसे, बता नहीं रहे हैं आपको खुल के, अगर crush हैं तो भी नहीं बता रहे हैं, अगर past के person है तो भी नहीं बता रहे हैं, crush हैं, अगर current partner है तो भी अपनी feelings को खुल के यह नहीं बता रहे हैं, ठीक है, मुझे current partner के energy यहां पर कम दिखाई दे रही है, है क्योंकि या तो इनके लाइफ में दो आप्शन हो सकते हैं या फिर ये अलाइंड हैँ कर ला है दिल कुछ और शाहता है, दिमाग कुछ और बुलता है ऐसी क एनर्जी है ठीक है सो ये इनसान आपके साथ इनको जो feelings है वो दिखाएं कैसे इसलिए नहीं दिखा पा रहे हैं क्योंकि इनको clarity नहीं है clarity का जो card है वो obstacle में है तो इनको clarity नहीं है क्यों clarity नहीं है आप हो सकता कि अपनी feelings को छुपा रहे हैं नहीं बता रहे हैं इसे share नहीं कर रहे हैं या जैसे सोच रहे हैं कि पहले वो इंसान सामने वाला इंसान पहले एक्सप्रस करे कुछ तब जाके मैं एकस्प्रस करूं ऐसी का नजी दिखरें मजहें आपे सो क्लियारटी नहीं मिलने के वज़से ये इंसान अपनी फीलिंग्स को अपने अंदर छुपा रहे हैं और confused हैं, confused इसलिए हैं क्योंकि इनको आपके साथ एक bond feel होता है, लेकिन आप में वो bond इनको नहीं दिख रहे हैं जो पहले इनको देखता था, या फिर ये जो देखना चाहते हैं आप में, वो bond इनको नहीं दिख रहे हैं, में भी past की जो person आपके हैं, वो आप में एक bond देखते थे, आपके नजर में, मतलब आपकी नजरों में या फिर आप उनको बोलते थे, कि हमारे बीचे ऐसा कोई bond है, ऐसा कुछ, जो कि वो भी नहीं देख पा रहे हैं, इसलिए इनसान confused हो रहे हैं ठीक है, और आप से, आपको कैसा देख रहे हैं इनसान, आप उनको बहुत ज़्यादा strong दिख रहे हो, बहुत bold दिख रहे हो, और आपके जिन्दगी ऐसी है कि आप बहुत achievements आपके life में हो रहे होंगे, आप financial abundance बहुत gain कर रहे होंगे आप, यह फिर आप कहीं न कहीं stable हो रहे हैं, stability आ रही है आपके life में, यह इनसान नहीं भी है तो आपकी life जो है, वो growth की तरफ है, आपको यह इनसान ऐसे देख रहे हैं कि आपकी life growth की तरफ है, लेकिन इनको ऐसा लग रहा है कि आपके साथ ये इनसान जब रहेंगे तो इनकी भी ग्रोथ और एक अवेकनिंग एक कुछ नया सीखना या फिर एक कॉंफिडेंस ये सारी चीजें आपके साथ रहने से होती हैं जो कि अभी नहीं है उनके लाइफ में इसलिए ये इनसान आपको ग्र फिर अधर सूल कॉंट्राक्ट से आप दोनों के बीच या फिर सूल से जुड़े हैं अगर आप तो आप ग्रोथ की तरफ और इनकी लाइफ अटकी कैसे हैं सब्प्रेशन के बाद आप ग्रोथ कर रहे हो और ये इनसान अटक गए हैं इसा कैसे हो रहा है तो ये इनसान आप अपने लाइफ में खुश हो, अचीव कर रहे हो सब कुछ, तो ये इंसान इनकी जिन्दगी कैसे रुग गई, इनकी खुशियां कैसे रुग गई, इसकी क्लियारटी इनको नहीं है, इसलिए अपनी फिलिंग्स रुपा रहे हैं, क्योंकि आप भी अपनी फिलिंग्स र चाहते हैं, ऐसी इनकी है, और रियूनिन चाहते हैं आपके साथ, आपके साथ रिकनेक्ट करना चाहते हैं, आपके साथ जब रियूनिन करेंगे ना, मतलब आपके साथ जब इनका यूनिन होगा, तो इनके लाइफ में अबर्डन्स आएगा, इनको ऐसा लगता है, ठीक है, इनको freedom चाहिए, जहां भी ये इनसान है ये stuck है और ये stuck feel करते हैं, कहां फ TWS गया यार, वली के energy घीक है, और इनको freedom चाहिए, अपने life में ये जो चाहते हैं, वो करना चाहते हैं अभी इनके life में कोई ऐसे controlling energy है, जो कि इनको control करती है यह नहीं करना है वो नहीं करना यहां नहीं जाना है वहां नहीं जाना है यह फोन चेक करना कहां जा रहे हो पता करना ऐसी कोई इनके साथ है connected जो कि इनको अपने मन का नहीं कुछ करने दे रहे हैं और यह इंसान अपने मन से जीना चाहते हैं देखे एक एंजल यहां है जिनक कि कुछ कर ना चाहते हैं लेकि नहीं कर पाने तो इनको ऐसा डाओट है है कि इनकी और ग्रोग इनकी एबंदंस इनकी हैप Part in इनका सक्सस किसी ने रोका है, आप दोनों को भी, याप दोनों को अलब करने के लिए बिकिसेंकोच किया है, बलाक माईजिक वगैरा, स्पल वगैरा किसी ने कुछ किया है, हि leaner role यहाँ पर है, to even here, और यह सेम जेंडर की कुछ लोग्याँ पर हैं, ये नहीं है, इस जो quién's कोइस्टूम के थैर है, लेकिन सोल होसनी देखते हैं अपने की, ये प्यार फिलिंग्स कीलिए किसी के लिए, हम चाहके किसी के लिए फिलिंग्स के को तकलीफ नहीं में बस तकलीफ नहीं कर रहे था लिकिन अगर आप पेन में हैं नहीं बता रहे इस लिए इन्स नहीं बता रहे हो तो कि आप आपको कि बताना चाहिए ठीक है इसको soul journey की तरह देखें इसको body consciousness में ना देखें इस journey को ठीक है तो मुझे यहाँ पर बहुत लोगों का special journey भी दिख रहा है for sure और इस इंसान को भी ऐसा लगता है कि आप दुनों की कोई special journey है ठीक है और एक ही soul के अगर parts आप लोग है तो आप growth की तरफ और यह जो है इनकी जिन्दगी कैसे रुग गई मतलब same souls अगर है तो दोनों साथ में grow करने चाहिए ना जब separation आता तो दोनों separate होते हैं अगें आपको बहुत सारे achievements मिल रहे हैं आप अपनी life में grow कर रहे हो और यह जो इनसान है grow नहीं कर रहे हैं इनको ऐसा भी लग रहे है कि आपको acceptance नहीं देने की वजह से शायद इनकी life जो है वो growth की तरफ नहीं है अगर यह इस रिष्टे को acceptance देंगे तो शायद इनकी भी life जो है वो growth की तरफ रहेगी और यह भी अपने life में acceptance जब लेके आएंगे कि यह आपके साथ इनका कोई acceptance दी है आप अपनी soul journey पे हो आप अपनी soul contract पे हो इसलिए आप सारी चीजों को अचीव कर रहे हो और यह इनसान क्योंकि acceptance नहीं दे रहे हैं अपनी feelings को accept नहीं कर रहे हैं आपकी feelings को accept नहीं कर रहे हैं इसलिए यह इनसान जो हैना वो stuck है इनकी life की खुशियां abundance success achievements सब रुके पड़े हैं इसलिए क्योंकि यह इंसान इस journey को acceptance नहीं दे रहे हैं और यह बहुत correct है जो इनके दिमाग में आ रहा है ना वह बहुत correct आ रहा है क्योंकि जब spiritual journey में लोग होते हैं जो कि सारे लोग होते हैं लेकिन कुछ लोग मोक्ष के बहुत करीब होते हैं ना वैसे लोग में इतने obstacle आएंगे कि यह hangman की तरह ही रहेंगे इनको लटका सही महसूस होगा कि सब कुछ अटक गया है ना financial crisis health issues बहुत होंगे घर परिवार में बहुत arguments बहुत जगड़े you know suppression divorce बहुत कुछ फेस करना पड़ेगा जब तक इस रिष्टे को यह इंसान acceptance नहीं देंगे सो इनको अब यह realization होने लगा है क्योंकि यह इंसान इस रिष्टे से भाग रहे हैं यह रिष्टे से मूँ फेर रहे हैं और acceptance नहीं दे रहे हैं crush भी अगर हैं तो इनकी strong feelings है कि आपके सब कोई strong connection है जिसको यह accept नहीं कर रहे हैं सो नहीं कर रहे हैं इसलिए इनके life में बहुत सारे obstacles हैं और क्योंकि आपने accept कर लिया है आप अपनी soul journey पर हो अपने soul contract पर हो इसलिए आप achievements पर achievements आपको मिल रहे हैं इनको ऐसा लग रहे हैं इनको इसा लग रहे हैं तो नजर लग गई है आप लोगों को यह फिर किसीने black magic क इसने किया है जिसके चलते आप लोग अलग हैं जिसके चलते आप लोग शाह के पर अपनी feelings share नहीं करते हैं या reunite नहीं करते हैं या आप दोनों के बीच चीज़े सही नहीं होती है क्योंकि कि किसी ने कुछ किया है इनको ऐसा लग रहे है कि इसलिए चाह के भी यह express नहीं क union में नहीं आपा रहे हैं यूनाइट नहीं हो पा रहे हैं रीमाइट नहीं होपा रहे हैं इंको ऐसा लग रहा है ठीक है action मेंatur एक्सेप्टर सिर्फ आ डिटा मिर्कल्र की एर्जी दृक इनंसान अतलब इनकी expectation रिवाइन कुछ ऐसा मिरें क्ल ऑडिक्र में रहना और यह अपनी चोटी-चोटी विशर्स को आपके साथ फुल्फिल्ट कर पाए तो यह एक मिराकल का वेट करते हैं मुझे दिख रहे हैं गुड़ लग की एनरजी यहां पर है आउटकम में सो मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि एक दम से स्टन अक्शन का होगा यह किसी मिराकल का वेट कर रहे हैं कुछ लोगों को हो सब्सक्राइब करना चाहते हैं आप दोनों की एनरजी को जो भी अगर आप में बहुत गुस्सा है और यह फिर इन में बहुत गुस्सा तो अपनी गुस्से को कंट्रोल करना चाहते हैं यह फिर दोनों में आप दोनों में जो भी ची चाहते हैं एसे एनर्जी और हीलिंग चाहते हैं कि दिनों में फिर से करेंगे और फिर से में बी दूर हो जाएंगे लेकिन यग युए-प नहीं करेंगे आ सी के इनर्जी znajम प्लीस गाइज़ सब्सक्राइब लाइर lotta कि मुड्क जब ग рек clubs ला casi समर्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो कि अपने करियर फोकस करियर पर फोकस है अपने आप में फोकस है और यह इंसान जहें आप में नजरे बैठे हैं कि आप सब कुछ ठीक हो जाएगा मिडाकल होगा अभी इनको लग रहा है कि आपके लिए इंपोर्टन नहीं है ऐसन को लग रहा है इनको लगता कि आप इनके पिक्चर पर किस करते हो वाई यू दिस तो में अपने क्यों किया इनके साथ जो भी किया अट्याचार जो आपने किया I hide my tears under my smile अपने smile के पीछी अपने आसम कुछ हुपाते हैं इनसान यही कहना चाहते हैं wish I could rewind everything and do better this time सब कुछ यह इनसान rewind करना चाहते हैं सब कुछ सही करना चाहते हैं ऐसी energy है you believe or not I love you more than you know आप मानो यह ना मानो यह इनसान जो है आपको बहुत प्यार करते हैं ठीक है ऐसी energy beautiful यह बहुत सुंदर energy है और क्लेम की जिस energy को यह थी आज की रीडिंग I hope कि कुछ guidance मिली हो आप लोगों को मिली है तो इस लाइक और शेयर करें चैनल पर पहली बार आए हैं तो रेड बटन को क्लिक करें bell notification को ज़रूर से on करें बने हमारे प्यारे से soul family का हिस्सा मैं मिलती है आप लोगों से next reading में तब तक के लिए मस रहें वैस रहें खुश रहें अपना बहुत सरा ध्यान रखें अपनों का ध्यान रखें God bless you all